Hi guys, I'm Sakshi Pahwa and you're welcome to my channel Knowledge Galore. So this is your course happening uh, on this channel जिसमें हम डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश कर रहे हैं। ऐसे के बहुत सारे टॉपिक्स मैं आपको देने वाली हूँ, यहाँ पर कंटेंट उसका मिल रहा है। Uh, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। बैंक कॉम्बैट टेस्ट तो आपको पता ही है कि हर संडे सुबह दस बजे Unacademy पर होता है। ये फ्री टेस्ट होता है, स्कॉलरशिप जीतने को मिलती है, तो ज़रूर लीजिएगा। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके sakshi24 कोड यूज़ करके अनलॉक कीजिए, ठीक है। अच्छा, आज का डाउट फीचर, जो भी डाउट होता है ना, Unacademy लर्निंग के ऐप पे जाओ, इस फीचर को ओपन करो, डाउट की फोटो अपलोड कर दो, सब्जेक्ट सिलेक्ट करो, आपका डाउट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, बात करते हैं बैचेस की। तो अभी 15 दिसंबर को आपका नया बैच स्टार्ट हुआ है डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश का, जिसमें आपके एसेज में चेक कर रही हूँ क्लास में, तो अगर आप अवेल करना चाहते हैं ये फैसिलिटी, क्योंकि येस कंटेंट तो मिल जाएगा, बट देन आप क्या लिख रहे हैं, आप तो गलती नहीं कर रहे हैं, क्योंकि छोटी-छोटी गलतियाँ होती हैं जहाँ पे मार्क्स चले जाते हैं, फिर वही फाइनल सिलेक्शन रह जाता है, तो वो गलतियाँ अगर आप कर रहे हैं तो उन्हें सुधारना चाहते हो और जान चाहते हो कि मैं चेक करूँ, तो आप ये प्लस का कोर्स खर, खरीद सकते हो। सो इसमें क्या कर, करना है आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे, वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा, sakshi24 कोड उसमें ऑलरेडी लगा हुआ है, बस आपको उस पर परचेज़ करना है, खरीद के, आई मीन क्लिक करके उस पर परचेज़ कर सकते हो। सो कैसे उस लिंक पे क्लिक करोगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, लिंक पर क्लिक करो, प्लस या आइकॉनिक दोनों में से एक सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। फिर उसके बाद आपका वही पेज ओपन हो जाएगा जिसमें ऑलरेडी कोड लगा होगा, बस नंबर ऑफ मंथ्स सिलेक्ट करने हैं, ठीक है। द बैंकर्स नाम के यूट्यूब चैनल पर आपका 7 AM द हिंदू एडिटोरियल का क्लास होता है, जिससे रीडिंग, वोकैब एंड ग्रामर तीनों आपकी इंप्रूव होती है। सो ऐसे टॉपिक। अब नेक्स्ट हमारा क्या है, pros and cons of lockdown. तो ये तो डेफिनेटली इतना इन टॉपिक है। लॉकडाउन हुआ, क्यों हुआ वो तो सभी को पता है, but then pros and cons उसके क्या रहे आ, वो आपको बताना है, ठीक है। सो ये आपका टॉपिक है। सो इस पे आप देख सकते हो कि आपको इंट्रोडक्शन बिल्कुल अलग से नज़र आ रहा है, फिर ये आपका बॉडी पैराग्राफ 1 है, राइट। आ, तो लॉकडाउन में क्या हुआ पहले आप वो बता सकते हो कि बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर्स आपने देखा, ये पिछले साल की बात चल रही है, 2020 मार्च अप्रैल की बात चल रही है कि माइग्रेंट वर्कर्स जा रहे थे, राइट, लॉजिस्टिकल प्रॉब्लम्स आ रही थी, जीडीपी ग्रोथ रेट कम हो रहा था, राइट। यहाँ पर एक ब्रेक दे देना चाहिए था, ठीक है। So there is some fault हुई है, इसको आई थिंक एडिटिंग इशू हो गया है, सो यहाँ पर एक ब्रेक दे देना चाहिए था, ठीक है। ये नेक्स्ट पैराग्राफ में आएगा, इतना बड़ा पैराग्राफ हमको नहीं लिखना है, ठीक है। तो अमंग सो अमंग से जो है आप एक नेक्स्ट पैराग्राफ दीजिए और उसको आप वहाँ पर लिखिए, ठीक है। तो बेसिकली आप प्रोज एंड कॉन्स बता रहे हैं आ, कि लॉकडाउन में क्या हुआ क्या नहीं हुआ। देखो फ़ायदा तो डेफिनेटली ये है ही कि आ, उससे कर्टेल करने की कोशिश की गई, क्योंकि फर्स्ट जो आपका लॉकडाउन हुआ था उस टाइम पर लोगों को पता भी नहीं था कि you know what is going to be you know what is going to be this impact, कि भाई लोगों के ऊपर इम्पैक्ट क्या होगा एंड uh, सॉरी, सो लोगों के ऊपर इम्पैक्ट क्या होगा एंड लोग कैसे फाइट कर सकते हैं, अ, कोविड को। सो जब उनको पता ही नहीं था तो वो चीज़ कहीं ना कहीं, अ, एक तरीके से फ़ायदेमंद भी थी कि हाँ अगर हमने लॉकडाउन कर दिया है तो अब कर्टेल में कर्टेल हो जाएगा, ठीक है ना। बट then वो तो लोगों को बाद में पता चला कि यार लॉकडाउन करने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि we were actually, if we were roaming around we were actually putting that kind of burden on the hospitals, है ना। तो हम, अ, डॉक्टर्स पे वो बर्डन डाल रहे थे, इसीलिए लॉकडाउन किया गया था। तो फ़ायदे में आप उसको लिख सकते हो, उस बात को लिख सकते हो, एंड नुकसान तो फिर खैर हैं ही बहुत, ठीक है। तो नुकसान में जीडीपी गिर गया, लोगों को च-, क्या, एक तरीके से चलने में दिक्कत हुई, है ना, एक द-, एक जगह से दूसरी जगह जाने में दिक्कत हुई। तो all these things you can just mention, ठीक है। सो कंक्लूजन जो है वो आप टुवर्ड्स द एंड जो है वो आप लिख देंगे, right. Conclusion needs to exist, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि कंक्लूजन अगर नहीं होगा तो फिर आपके मार्क्स कटेंगे। सो उसको तो ज़रूर से रखना ही रखना है, ठीक है। तो that's it for this class. अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा and I will see you tomorrow.